जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों सुबह के चार बजे हैं और हम आपके लिए लेके आए हैं solution का सेकंड पार्ट। तो जैसा कि आप जानते हैं, पहले पार्ट में आपने जाना था मिक्सचर के बारे में, आज हम लोग उससे कुछ आगे सीखेंगे solution के बारे में। Any homogeneous mixture of two or more chemically non reacting components. आपको याद होगा पहले पार्ट में हमने मिक्सचर के बारे में डिस्कस किया था कि दो तरह के होते हैं, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। तो बच्चों जाते जाते वीडियो के लास्ट में बताया था कि जो हमारे solution या विलयन होते हैं वो होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं। ध्यान रखिएगा, कोई भी ऐसा होमोजीनियस मिक्सचर जो दो या दो से ज्यादा केमिकली रिएक्ट ना करने वाले पदार्थों को, कंपाउंड को, सब्सटेंस को मिलाने से बनता है, वो कहलाता है solution. एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं। आप देख सकते हैं हमने तीन एग्जाम्पल लिए हैं। पहला एग्जाम्पल है शुगर एंड वाटर, दूसरा एग्जाम्पल है अमोनिया एंड HCl gas, और तीसरे के अंदर हमने तीन कंपोनेंट लिए हैं H2O2 N2। क्या ये आपको क्लियर है? तो ध्यान से देखिए, ये जो तीनों एग्जाम्पल हैं ये बच्चों होमोजीनियस मिक्सचर के एग्जाम्पल हैं। पहले और दूसरे एग्जाम्पल के अंदर दो कंपोनेंट हैं, तीसरे वाले होमोजीनियस मिक्सचर के एग्जाम्पल में तीन गैस कंपोनेंट हैं। ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब मेरा सवाल ये है आपसे कि मैं इन तीनों में से किसको solution का एग्जाम्पल मान सकता हूं? तो सर ध्यान से देखिए, शुगर और वाटर आपने मिक्स किया हुआ है, आप किसी भी रेशो में मिक्स कीजिए, आपको होमोजीनियस मिक्सचर मिलता है और वहां पर रिएक्शन नहीं होती है। तो जो हमारा पहला है सर, यहां पे शुगर और वाटर दोनों कंपोनेंट जो है केमिकली रिएक्ट नहीं करते हैं, तो ये हमारा solution का एग्जाम्पल है। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल है अमोनिया और HCl gas का। सर ये होमोजीनियस होगा, लेकिन यहां पर ये दोनों कंपोनेंट जो हैं ये आपस में रिएक्शन कर जाते हैं, केमिकली रिएक्टिंग होते हैं, and they will give you ammonium chloride, white colour का फ्यूम्स मिलता है आपको। तो आप बताइए कि यहां पे अमोनिया और HCl gas क्या नॉन रिएक्टिंग थे? नहीं सर, ये रिएक्टिंग थे। तो बच्चों ये वाला हमारा होमोजीनियस मिक्सचर solution का एग्जाम्पल नहीं बन सकता है, क्योंकि जिन कंपोनेंट को आपने मिलाया है वो रिएक्शन करने वाले हैं और solution में आप जो कंपोनेंट मिलाते हैं वो नॉन रिएक्टिंग होने चाहिए। अब देखिए तीसरा एग्जाम्पल लिया है, तीसरे में H2 gas है, O2 gas है, N2 gas है। सर और भी तो ले सकते हो। हाँ हाँ ले सकते हैं ना, एयर ले सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे तीन की बात कर रहे हैं, इन तीनों का जो मिक्सचर होगा वो होमोजीनियस होगा। फिर सवाल यही है कि क्या ये solution में हम इसको कंसीडर कर सकते हैं, solution इसको मान सकते हैं? तो एग्जाम्पल है, हाँ ये solution का एग्जाम्पल है, क्योंकि ये तीनों कंपोनेंट जो हैं ये आपस में रिएक्ट नहीं करते हैं।
ये नॉन रिएक्टिंग है बच्चों। तो यहाँ पे तीन एग्जाम्पल में से आपने देखा ये तीनों होमोजीनियस के थे, लेकिन इनमें से पहला और तीसरा एग्जाम्पल ही है जो solution की कंडीशन को पूरा करते हैं या जिनको आप solution कह सकते हैं। बात करते हैं binary solution की। binary solution को द्विअंगी solution कहला जाता है। बाइनरी मींस टू होता है बच्चों, आप जानते हैं। और ऐसा solution जिसके अंदर दो पदार्थ या दो कंपोनेंट मिले होते हैं, that is simply known as binary solution. Binary solution का जो सिंपल फॉर्मूला होगा वो होगा सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट। बच्चों यहाँ पर किसी भी द्विअंगी विलयन या binary solution को मिलाने के लिए आपको दो चीजों को, दो कंपोनेंट को मिलाना होता है। ये दोनों कंपोनेंट जो होते हैं वो सॉल्वेंट और सॉल्यूट कहलाते हैं। सॉल्वेंट को हिंदी में विलायक जबकि सॉल्यूट को विलेय कहते हैं। आप जानते हैं कि जो हमारा सॉल्वेंट है, विलायक है, binary solution का एक भाग है, कंपोनेंट है, वो किसको बोलते हैं? The component which consist of larger amount और कंसंट्रेशन इन आ solution. बच्चों किसी भी solution के अंदर जो पदार्थ, जो कंपोनेंट ज्यादा अमाउंट में होता है, ज्यादा मात्रा में होता है या जिसकी कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, वो कंपोनेंट, वो पदार्थ विलायक या सॉल्वेंट कहलाता है। सॉल्यूट विलेय, it constitutes small portion in a solution. बच्चों किसी भी solution के अंदर, binary solution के अंदर जो दूसरा कंपोनेंट जिसकी अमाउंट कम होती है, जिसकी मात्रा कम होती है, वो हमारा विलेय या सॉल्यूट कहलाता है। एग्जाम्पल के साथ देखिए, aqueous solution of salt etcetera. हमने यहाँ पर नमक का पानी लिया है बेटा, मिक्सचर लिया है, नमक सॉल्ट आप समझते हैं ना, नमक, जी हाँ, कोई भी नमक ले लीजिए, सॉल्ट ले लीजिए, फिटकरी भी हमारा सॉल्ट में ही आता है बच्चों। तो सॉल्ट को हमने पानी में घोल दिया है तो वो कहलाता है aqueous solution of salt. अब आप यहाँ पे बताइए कि यहाँ पे कौन सॉल्यूट होगा और कौन हमारा सॉल्वेंट होगा। आप देखिए जब आप नमक को पानी में घोलते हैं तो किसकी अमाउंट ज्यादा होती है, किसकी अमाउंट कम होती है? बिल्कुल सही, सही कहा आपने सर, पानी ज्यादा होता है, नमक थोड़ा या कम होता है। तो जो कम होता है वो हमारा सॉल्यूट है, विलेय है, और जो कंपोनेंट, जो पदार्थ ज्यादा होता है वो हमारा विलायक या सॉल्वेंट है। तो पानी हुआ विलायक, नमक हुआ सॉल्यूट। कैसा रहा? अब लेते हैं बच्चों aqueous and non aqueous solution. जो हम लोग बाइनरी binary solution चिल्ला रहे हैं, जो हमारे कोर्स में है, उसके भी कुछ टाइप हैं बच्चों जिनका आपको जानना जरूरी है। तो यहाँ पे हमने लिया है aqueous और नॉन aqueous. Aqueous मीन्स होता है जलीय और नॉन aqueous का मतलब होता है अजलीय विलयन, यानी जिसमें जल ना हो।
अब देखिए वैसे ही आपको हेडिंग से क्लियर हो गया होगा, जिनको नहीं हुआ है डिस्कस कर लेते हैं। Aqueous solution has water as solvent but non aqueous solution doesn't have water as solvent. बच्चों कोई भी ऐसा binary solution या आप विलयन बोल सकते हैं, कोई भी ऐसा solution जिसके अंदर सॉल्वेंट या विलायक पानी होता है वो हमारा aqueous या जलीय विलयन कहलाता है। लेकिन कोई भी ऐसा solution जिसके अंदर वाटर सॉल्वेंट यानी जल विलायक नहीं होता है, अनुपस्थित होता है, वहां पर वो solution कहलाता है नॉन aqueous solution. क्लियर हुआ होगा। अभी कुछ लोगों को टेंशन होगी, मत लो टेंशन, जब है Chemistry Junction. तो आइए एग्जांपल के साथ क्लियर करते हैं आप और हम। Urea in water, solution of iodine in carbon tetrachloride, solution of iodine in alcohol, sulphur in carbon disulphide etcetera. Sir बहुत लंबी लिस्ट है, फिर कभी फुर्सत से डिस्कस करेंगे। फिलहाल टॉपिक को हम लोग समेटते हैं, क्लियर करते हैं। तो यहां पे हमने चार एग्जाम्पल लिए हैं ये बताने के लिए, ये फर्क दिखाने के लिए कि कौन सा हमारा aqueous solution होगा और कौन सा हमारा नॉन aqueous solution का एग्जाम्पल। तो देखिए पहले वाला जो लिखा है यूरिया इन वाटर, यानी कि पानी और यूरिया दो चीजों का आपके पास solution है, दो चीजों को मिला के बनाया है, तो वाटर यहां पे आ रहा है, it means it will be the example of aqueous solution. ये यूरिया इन वाटर हमारा पहला जो है aqueous solution है, तो मैं यहां पे मेंशन करूंगा आपके साथ this is the example of aqueous solution. अब बात करते हैं solution of iodine in CCl4 और कार्बन टेट्राक्लोराइड। आप जरा सोचो बंधु कि यहां पे दो कंपोनेंट हैं, binary solution की बात कर रहे हैं, दो चीजें मिलाई है आयोडीन और कार्बन टेट्राक्लोराइड। क्या यहां पे वाटर है? जवाब है नहीं है सर। तो ये कैसा होगा सर? यहां पे ये एग्जाम्पल है नॉन aqueous solution का, क्योंकि यहां पे आपने सॉल्वेंट वाटर ना लेके CCl4 लिया है। तीसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं solution of iodine in alcohol. देखिए सर binary solution है क्योंकि दो कंपोनेंट है आयोडीन और अल्कोहल। तो आप बताइए यहां पे आयोडीन को घोलने के लिए क्या पानी लिया, वाटर लिया? नहीं लिया सर, बिल्कुल सही। तो सर कहां डाल दें? नॉन aqueous binary solution है ये। क्लियर हुआ आपको? यहां पे दो कंपोनेंट तो हैं लेकिन सॉल्वेंट वाटर नहीं है। चौथा देखिए sir, sulphur in carbon disulphide, CS2 को कार्बन डाइसल्फाइड कहते हैं बच्चों, लिक्विड स्टेट में होता है, वॉलेटाइल लिक्विड होता है। अब देखिए दो कंपोनेंट का solution है, binary solution होगा, लेकिन क्या यहां पे सल्फर को घोलने के लिए, डिसॉल्व करने के लिए वाटर सॉल्वेंट लिया? नहीं लिया। तो कहां भेजे सर? नॉन Aqueous binary solution. तो बच्चों हमने यहाँ पे क्लियर किया एग्जाम्पल के साथ कि binary solution भी दो तरह के होते हैं सोलवेंट के बेस पे। अगर सोलवेंट वाटर है तो बाइनरी aqueous solution, और वाटर अगर सोलवेंट नहीं है, कुछ और लिए हैं आप, तो that will be known as non aqueous binary solution. अब बात करते हैं types of binary solution. बच्चों ये हमने वाटर के बेस पे यहाँ पे हमने binary solution के टाइप लिए थे। यहाँ पे हम लोग सॉल्यूट और सॉल्वेंट की फिजिकल स्टेट पे बात करेंगे कि यहाँ पे जो आपने सॉल्यूट और सॉल्वेंट लिया है वो कैसा है, सॉलिड है, लिक्विड है या फिर गैस है। क्लियर नहीं हुआ? नो टेंशन, जब है Chemistry Junction. आइए क्लियर करते हैं। On the basis of physical state of solute and solvent, binary solutions are of 9 type. बच्चों binary solution जो हम लोग ऊपर बात कर रहे थे कि 9 तरह के होते हैं, एक्चुअल में ये 9 टाइप के होते हैं। जब आप बात करते हैं कि जो आपने सॉल्यूट और सॉल्वेंट लिया है वो सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है, it means उनकी फिजिकल या भौतिक अवस्था के आधार पर आप बता सकते हैं कि binary solution जो है वो 9 तरह के होंगे। लेकिन टेबल को ध्यान से देखिए, टेबल में बच्चों हमने यहाँ पर जो solution लिए हैं वो मेनली 3 टाइप के लिए हैं। सर 3 टाइप के, अभी तो आप 9 टाइप के कह रहे थे। बेटा मेजरली 3 टाइप के होते हैं। पहले हमने गैसियस solution लिया है और गैसियस solution के आगे हमने टेबल को देखा तो उसमें सॉल्यूट लिया है, सॉल्वेंट लिया है और examples लिए हैं। देख पा रहे हैं ना आप, ध्यान से देखिए मेरे साथ। अब यहाँ पे इस गैसियस solution के बच्चों 3 एग्जाम्पल 3 टाइप बन जाएँगे। क्यों? क्योंकि जब आप यहाँ पे थोड़ा सा तीसरे कॉलम में जाइए, आपको ये देखना है कि आपके solution में सॉल्वेंट कैसा है। जैसे ही आपकी सॉल्वेंट की नेचर होगी, जैसा ही आपका सॉल्वेंट का प्रकार होगा, solution वो ही कहलाएगा। समझ में नहीं आया सर? देखिए आपने अगर सॉल्वेंट गैस लिया है, गैस में कोई चीज आप घोल रहे हैं तो वो गैसियस solution होगा। अगर आपने सॉल्वेंट लिक्विड लिया हुआ है, यानी पानी ज्यादा है और पानी सॉल्वेंट के अंदर आप कोई चीज घोल रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैस हो, लेकिन अगर आपने सॉल्वेंट वाटर लिया है तो वो टाइप होगा लिक्विड solution का। अगर आपने सर सॉल्वेंट जो है सॉलिड लिया है, समझ रहे हैं ना आप, जैसे कि एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, आपने बनाए हैं बेसन के लड्डू। अब यहां पे आप देखिए आपका बेसन भी कैसा है, सॉलिड है, और आपका जो बूरा है मीठा, जो शुगर पाउडर है वो भी कैसा है, सॉलिड है। तो यहां पे एग्जांपल होगा सॉलिड सॉलिड का। अब यहां पे एक प-, जो पदार्थ है वो अधिक मात्रा में होगा, इसलिए ये होगा हमारा type solid type of solution. तो आपको ध्यान रखना है कि आपके binary solution में जो भी सोलवेंट का टाइप होगा, जो सोलवेंट वहां पर होगा, वही आपके solution का नाम पड़ जाएगा। जैसे हम लोग बोलते हैं गैसियस solution, तो समझ जाइए वहां पे जो सोलवेंट है वो गैस होगा। अगर बोले लिक्विड solution है तो समझ जाइए वहां पे सोलवेंट आपका लिक्विड होगा। अगर कोई बोलता है कि नहीं भाई सॉलिड solution है, तो समझ जाओ प्रभु कि वहां पे आपका सोलवेंट इस बार सॉलिड है। और ये इनके सामने एग्जाम्पल है। छोड़ जाते हैं आज आपको इस टेबल के साथ, देखिए, क्योंकि यहां से भी एग्जाम्पल से भी क्वेश्चन बनता है, पूछ लेता है कि भाई ये जो है ये किसका एग्जाम्पल होगा, which type of solution it is, ये solution किस टाइप का है, कहां पर जाएगा। क्या ये आपको क्लियर है? तो पढ़िए, पढ़ाइए, लाइफ बनाइए। बच्चों पढ़ते रहना ही जिंदगी है, बढ़ते रहना ही जिंदगी है।